नमस्कार साथियों, चलिए जय हिंद। और आज हम इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम पढ़ने वाले हैं अभ्यास दो, टू पॉइंट टू के, जो हमारी बेसिक मैथ से हाई लेवल की मैथ तक जाएगी, मतलब कि सभी मैथ में सभी चीज़ें पढ़ाने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोग सीख रहे हैं, हमारे प्रीवियस वीडियोज़ में देख रहे हैं, हर प्रकाशन से, हर बुक से, यानी कि चाहे वो मैथ क्लास फाइव से लेकर के ट्वेल्थ तक एन की हो, चाहे बी बोर्ड की हो, चाहे किसी भी बोर्ड की किताबें हैं, सभी हमारे पास मैं रखा हूँ, तो सभी किताबों से मैं पढ़ा रहा हूँ। जैसा कि यह जो आपको बता रहा हूँ, ये क्लास सिक्स से हम लोग जीरो लेवल से चल रहे हैं। और इस किताब की बात की जाए दोस्तों, तो यह किताब बहुत मज़ेदार थी क्योंकि इसमें बहुत कुछ दिया गया है। आप देख सकते हैं इसका विषय सूची है, प्राकृतिक तथा पूर्ण संख्याओं की जानकारी है और संख्याओं क्रम महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्त, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं, रचनात्मक मूल्यांकन, भिन्न दशमलव अनुपात और समानुपात, प्रतिशतता दिया है। चूँकि प्रतिशतता हम हर कंपटीशन में पढ़ते हैं और हर हर वनडे एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, एनटीपीसी हो, रेलवे हो, ग्रुप डी हो, रेलवे का कोई भी एग्जाम हो या फिर एसएससी, कोई भी एग्जाम हम लोग देते हैं, उसमें प्रतिशतता होती है, लाभ और हानि रहती है, जिसको हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस कहते हैं। व्यवहार गणित, बीजगणितीय व्यंजक समीकरण एक चर वाले हैं, रचनात्मक मूल्यांकन, ज्यामिति, रेखाखंड और कोण है, त्रिभुज, वृत्त तथा समांतर रेखाएं सीखेंगे, क्षेत्रामिति सीखेंगे, सांख्यिकी, रचनात्मक मूल्यांकन, रचनात्मक मूल्यांकन, फिर उत्तरमाला दिया रहा है। और सबसे बड़ी बात अगर इस किताब की जिक्र किया जाए तो यह किताब देख सकते हैं आप लोग, आधुनिक छः की है और लेखक आर के गोयल जी हैं। तो इम्पोर्टेंट बात यह रही कि, और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है, और ये इसका आप देख सकते हैं कि कहाँ से बनी। तो समस्या इस बात की कि मैं पीछे की इस किताब को पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद सेवन्थ की मैथ है, यूपी बोर्ड की एनसीईआरटी दोनों की पढ़ाई जाएगी, और एट्थ की है, नाइन्थ की, ट्वेल्थ की। आप ऐसे धीरे धीरे मैथ हाई लेवल से, मतलब जीरो लेवल से हाई लेवल तक जाएंगे। तो जिन साथियों को या जिनको भाई को बेसिक मैथ नहीं आती है, तो मैथ नहीं आएगी आपको बेसिक जीरो लेवल से, तो हाई लेवल की आपको नहीं समझ में आती है, तो जीरो लेवल से सही से सीखते हैं। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर चीज़ अपने इस चैनल के माध्यम से उन सभी बच्चों के लिए है या उन सभी साथियों के लिए है जो लोग कहीं अच्छे से नहीं सीख पाते। आप कोई भी कोचिंग क्लासेस में चले जाएंगे, आपको जीरो लेवल से बहुत कम ही लोग सिखाते हैं, क्योंकि उनको जीरो लेवल से हर बच्चे तो कोचिंग में जाते हैं तो एकदम मान लीजिए हर बच्चे तेज़ नहीं रहते हैं, लेकिन कुछ तो तेज़ रहते हैं, तो फिर उनका नुकसान हो जाता है। या कोई चीज़ पढ़ा दी जाएगी, आप बीच में जाएंगे तो फिर आपको वो चीज़ कहाँ सिखाई जाएगी, फिर वो चीज़ अगले टर्न में आएगी, तब तक समय निकल जाता है। तो समय भी तो देखना है ना, जैसे एग्जाम देते हैं तो हमारा टाइम इंपॉर्टेंट होता है, वैसे इसमें भी देखिए दिया है अभ्यास टू पॉइंट टू में निम्नलिखित संख्याओं के सभी गुणनखंड लिखिए। सभी गुणनखंड लिखना, अट्ठाईस है, अट्ठाईस के सभी गुणनखंड फटाफट है, हम ऐसे ही मौके की बता दे रहे हैं आपको। इसका जो है कि निम्नलिखित संख्याओं के सभी गुणनखंड क्या होंगे, अट्ठाईस का जैसे एक भी होगा, दो भी होगा, चार सात, अब दो कैसे होगा, जैसे चौदह दूना अट्ठाईस, चार कैसे हो जाए, जैसे चार से अट्ठाईस, सात है चौदह अट्ठाईस है इसका, अस्सी का है एक है दो है चार है पाँच है आठ होगा, दस होगा, सोलह होगा, बीस होगा, ठीक है, बीस चौको अस्सी। तो इसी प्रकार से एक सौ चौवालीस का क्या होगा, तो एक सौ चौवालीस का एक है दो है तीन है चार है छः है, आठ नौ है, बारह है, सोलह, इस तरह से होगा। तो इसी तरह से आप अगले संख्याओं का भी निकालेंगे। दूसरी संख्याओं में दूसरे प्रश्न में देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं के पहले पांच गुणज बोल दिया है। निम्नलिखित संख्याओं के पहले पांच गुणज बोला। गुणज का मतलब क्या? गुणनखंड। अब कैसे गुणज? हाँ, गुणनखंड का ही गुणज होता है, ध्यान रखेंगे। जो संख्या गुणा करने पे आए, गुणनखंड करने पे आए, वही गुणज होती है। कैसे होती है? जैसे अब छः का दिया, छः का गुणज करते ही पाँच ठे पूछा है, पाँच बार गुणा कर दीजिए, छः के छः, छः दूना बारह, छः तिक अट्ठारह, छः चौके चौबीस, छः पच्चीस तीस, यही होगा। तीस तक पाँच होगा, छः पच्चीस तीस तो पाँच बार होगा। इसी प्रकार तेरह के पहाड़ा पढ़ते जाएंगे पाँच बार, इसी प्रकार सबका पाँच बार पढ़ करके लिख देना है, बस खत्म कहानी। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित संख्याओं में विषम तथा सम संख्या छांटना, अट्ठारह क्या सम है या विषम है? तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न हाँ जी। तो तीसरा प्रश्न जो आपके सामने है, तीसरा प्रश्न आप देख रहे हैं, तो तीसरा प्रश्न में कह रहा है कि सम विषय छांटना संख्या, ठीक है भैया। तो सम सम विषम कैसे छांटेंगे, यह आप सभी के सामने एक सवाल सा है। तो इसे भी छांटने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, बस सिंपल सी बात है कि अट्ठारह सम है तो सम मारेंगे, इक्कीस विषम है विषम रख देंगे, फिर बत्तीस देख रहे हैं, बत्तीस जो है विषम है, ठीक, बत्तीस क्या है, तीसरी, तीसरी सम है, बत्तीस सम, ये वाला विषम है दूसरा, पहला जो है सम है, पहला यानी अट्ठारह सम है, बस ना हो गया। फिर परिभाषित करना गुणनखंड क्या है। गुणनखंड वह संख्या जो किसी दूसरी संख्या को पूरा पूरा विभाजित कर देती है, उसी संख्या, वही संख्या गुणनखंड कहलाती है। जाहिर सी बात, अभाज्य संख्या क्या है? अगर अभाज्य संख्या की बात किया जाए, अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं क्या है? हाँ, अभाज्य संख्याएं क्या है ये मैं प्रीवियस वीडियो में बताया हूँ, आप देख लेंगे। छो-, भी सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तो ये वाला आपका है, मतलब कि पाँचवें का तीसरा है, ठीक है ना। तो सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या दो है। ये सब मैं बताया हूँ प्रीवियस वीडियो में, दोस्तों देख लीजिएगा। इकसठ से निन्यानवे के बीच की कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, वे अभाज्य संख्याएं लिखना है। इकसठ से निन्यानवे के बीच में जो है इकसठ, सड़सठ, इकहत्तर, तिहत्तर, उन्यासी, तिरासी, सत्तासी, नवासी, संतानवे, ठीक है ना, संतानवे आदि हैं, ठीक है, लिख लीजिएगा। सातवां है, एक, एक संख्या ऐसी है जो न तो अभाज्य है और न ही भाज्य, वह संख्या लिखिए। वह संख्या क्या है, एक, ठीक है। अच्छा, आठवां क्या है, एक तथा उनचास के बीच की सभी अभाज्य संख्याएं लिखना है। हम्म, आठवां में तो दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, तिरालीस, सैंतालीस इत्यादि ऐसे हैं। नौवां देखिए, ग्यारह से इकतालीस के बीच की सभी विषम संख्या लिखना है। तो तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस, इकतीस, तैंतीस, पैंतीस, सैंतीस, उनतालीस इत्यादि हैं, लिख डालिएगा, बस खत्म कहानी इसकी हो गई। फिर दसवां है, दसवां ग्यारहवां स्वयं आप करेंगे। इक्कीस हज़ार पच्चीस के बीच की सभी सम संख्या और पचास से सौ के बीच की सभी अभाज्य संख्या आप लिखेंगे, आपके लिए रहेगा। संख्याओं की विभाज्यता की जांच यानी टेस्ट ऑफ टेस्ट फॉर डाइवर्सिटी, क्या लिखा है, थोड़ा सा वीडियो ब्लर हो रही है इसलिए पढ़ने में दिक्कत हुई मुझे। तो यहाँ से देखते हैं एक बार, संख्याओं की विभाज्यता की जांच यानी test for divisibility of numbers. दी गई संख्या किसी संख्या से विभाजित है या नहीं को ज्ञात करने के लिए हम दी गई संख्या को उस संख्या से भाग करते हैं और देखते हैं कि शेषफल शून्य है या नहीं। हम कुछ संख्याओं की विभाज्यता की जांच जैसे क्या दिया, जैसे दो तीन चार पाँच छः सात छः बल्कि छः आठ नौ दस ग्यारह आदि से बिना भाग किए हुए कर सकते हैं। ये जांच दी गई है से विभाज्यता दो से। यदि किसी संख्या की इकाई के स्थान पर अंक जीरो दो चार छः या आठ हो तो वह संख्या दो से क्या हो, विभाज्य होती है। ये चीज़ें रखेंगे। अगर किसी संख्या की इकाई के स्थान पे जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो तो वह संख्या दो से क्या हो जाए, विभाज्य हो जाती है। उदाहरण के लिए जैसे अट्ठाईस में देखो आठ है, इकाई के स्थान पे छः है, चार है, दो है, जीरो है आदि सभी संख्याएं दो से क्या विभाज्य हैं। तीन से विभाज्य कैसे होती हैं? यदि किसी संख्या के यदि किसी संख्या के अंकों का योगफल तीन का एक गुणज हो तो वह संख्या तीन से क्या होगी, विभाज्य होती है। यदि किसी संख्या के अंकों का योगफल तीन का एक गुणज हो तो वह संख्या तीन से विभाज्य होती है। उदाहरण के लिए जैसे सात सौ छप्पन, ठीक है ना, के अंकों का योग, उदाहरण के लिए जैसे अगर सात सौ छप्पन के संख्याओं का योग सात पाँच छः, देखिए सात पाँच तेरह, तेरह छः अट्ठारह हो, जो कि तीन का गुणज है, तीन छः अट्ठारह, अतः संख्या सात सौ छप्पन तीन से विभाज्य। इसी प्रकार एक हज़ार चौदह के अंकों का योग सबको जोड़ेंगे तो छः हो जाएगा। देखिए एक एक चार दो छः, जो कि तीन का गुणज है, तीन दूना छः है ना, अतः संख्या एक हज़ार चौदह भी तीन से क्या है, विभाज्य है। अच्छा, चार से विभाज्य क्या है? एक संख्या चार से विभाज्य होती है यदि उसके अंतिम दो अंक को इकाई दहाई के स्थानों के अंकों से बनी संख्या चार से विभाज्य हो, ठीक है ना। उदाहरण के लिए जैसे चार सौ सोलह, एक सौ छत्तीस, बानवे, छः सौ चार सभी चार से विभाज्य संख्याएं हैं। इनके अंतिम दो अंकों इकाई तथा दहाई के स्थान के अंकों से बनी संख्याएं चार से विभाज्य हैं, ठीक ना। चार बटे बत्तीस, चार चौको सोलह है ना, चार नौ छत्तीस, इस तरह से, ठीक है दोस्तों। संख्याएं छः सौ दो, चौरानवे, सौ चौंतीस, चार सौ चौदह आदि चार से विभाज्य नहीं है क्योंकि इनके दहाई तथा, हाँ देखो इकाई दहाई दहाई हम्म दहाई तथा इकाई के अंकों की बनी संख्या चार से विभाज्य नहीं है। पाँच से विभाजित इसी प्रकार से यदि किसी संख्या के यदि किसी संख्या में इकाई का अंक जीरो या पाँच हो तो वह संख्या पाँच से विभाज्य होती है। उदाहरण के लिए संख्या पाँच सौ पंद्रह, पंद्रह सौ, पच्चीस सौ, एक हज़ार पाँच आदि संख्या पाँच विभाज्य है क्योंकि इन संख्याओं में इकाई के अंक पाँच या जीरो है। छः से विभाज्यता देख सकते हैं आप लोग, छः से विभाज्यता क्या है? यदि कोई संख्या, यदि यदि कोई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य हो तो वह संख्या छः से भी विभाज्य होती है। इसी प्रकार उदाहरण के लिए यहाँ पे दिया गया है, सभी उदाहरण आप देखेंगे। और इसी प्रकार से यह दोस्तों हैं, हाँ, आठ से विभाज्यता, आठ से विभाज्यता दिया गया है कि वह संख्या आठ से विभाज्य होती है जिसके अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभाज्य या संख्या के अंतिम तीन अंक शून्य हो। तो उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं नौ से विभाज्यता, यदि किसी संख्या के अंकों का योग नौ से विभाजित है तो वह संख्या नौ से विभाज्य होती है। जाहिर सी बात यहाँ पे आप देखेंगे दस से विभाज्यता, यदि किसी संख्या की इकाई के स्थान पर अंक शून्य हो तो वह संख्या दस से क्या होगी, विभाज्य होती। उदाहरण के लिए संख्याएं दी गई है। ग्यारह से विभाज्यता, विषम ग्यारह से एक संख्या ग्यारह से विभाज्य है यदि उसके दाईं ओर से विषम स्थानों के अंकों का योग तथा सम स्थानों के अंकों का योग अंतर जीरो या ग्यारह से विभाज्य है तो वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी। यहाँ पे जैसे कि दिया तीन सौ तेरह सौ बयालीस में तीन प्लस दो, अब दो प्लस तीन, दो प्लस तीन माइनस चार प्लस एक, यानी इसको इसको जो है जोड़ दिया है, फिर माइनस किया है एक और दो को, चार प्लस एक को, चार प्लस एक को, और पाँच माइनस देखो तीन दो पाँच हो जाएगा, फिर माइनस है चार प्लस एक पाँच जीरो हो जाएगा, ठीक। इस तरह से कह रहा, कह रहा क्या कह रहा, एक संख्या ग्यारह से विभाज्य है यदि उसके दाईं ओर से विषम स्थानों के अंकों का योग, उसके दाईं ओर से, दाईं ओर से विषम, न विषम देखो तीन विषम है, यह है विषम स्थानों के अंकों का योग जोड़ मतलब तथा सम स्थानों के अंकों का योग का अंतर जीरो या ग्यारह से विभाज्य है तो वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी, ठीक है भैया। तो आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त ये चीज़ दिया है, इसको हम सभी को कटस्थ करना चाहिए। ग्यारह से बाईस विभाजित हो जाता है तो वह संख्या इतना है तो ग्यारह से क्या है विभाज्य हो जाएगी, जाहिर सी बात है। वापस है विभाज्यता के सामान्य गुण यानी general properties of the divisibility. प्रगुण एक, यदि एक संख्या दूसरी संख्या से विभाज्य है तो वह संख्या दूसरी संख्या के प्रत्येक गुणनखंड से भी विभाजित होगी। उदाहरण के लिए बहत्तर छत्तीस से विभाज्य है तो छत्तीस के गुणनखंड एक दो तीन चार छः नौ बारह अठारह छत्तीस। स्पष्ट है कि बहत्तर भी इन संख्याओं हम्म, इन संख्याओं इतना से विभाज्य है। टिप्पणी नौ से विभाजित होने वाली प्रत्येक संख्या तीन से विभाजित होती है। चार से विभाजित होने वाली प्रत्येक संख्या दो से भी विभाजित होती है, सही बात है। आठ से विभाजित होने वाली होने वाली प्रत्येक संख्या दो से तथा दोनों से विभाजित होती हैं। प्रगुण नंबर दो क्या कह रहा है, यदि कोई संख्या दो सह अभाज्य संख्याओं से विभाज्य हो तो वह उन सह अभाज्य संख्याओं के गुणनफल से भी विभाजित होती है। ये सारी चीज़ें हैं। इसी प्रकार से उदाहरण दिया गया है, दी गई संख्याओं की दो से विभाज्यता की जांच करना है, ये आप देख लेंगे। यह सब बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको याद होती है, तो फिर भी मैं दिखा दूँ। सवाल के ऊपर चलिए आते फटाफट, क्योंकि जब सवाल रहता तो और मज़ा आता है।
देखिए अभ्यास टू पॉइंट थ्री है, दी गई संख्याओं की दो से विभाज्यता की जांच कीजिए। आपको प्रीवियस वीडियो में और भी ये आप कोशिश करेंगे लगाने की, नहीं तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाले हैं, लेकिन अभ्यास आपको पहले दिखा देते हैं कि आप खुद से प्रयास करें। देखिए दिया दी गई संख्याओं की दो से विभाज्यता की जांच करना है और दी गई संख्याओं की चार तथा आठ से विभाज्यता की जांच करना है और तीसरा दी गई संख्याओं की तीन से विभाज्यता की जांच करना है। फिर चौथा दी गई संख्याओं की ग्यारह से विभाज्यता की जांच करना है। फिर स्टार के स्थान पर वह छोटी संख्या स्थानांतरित कीजिए जिससे दी गई संख्या नौ से विभाजित हो जाए और यह स्टार के स्थान पर वह छोटी संख्या स्थानांतरित कीजिए जिससे दी गई संख्या ग्यारह से विभाजित हो जाए। स्टार के स्थान पर वह छोटी संख्या स्थानांतरित कीजिए जिससे दी गई संख्या तीन से विभाजित हो जाए। तो यह है और निम्नलिखित में कौन सत्य कौन असत्य ये भी आप करेंगे। तो अगली वीडियो में मिलेंगे, इसी का सोल्यूशन के साथ हम आपको मिलेंगे, क्योंकि आपको ये होमवर्क हम दे रहे हैं। हमारे जो साथी मैथ्स में इंटरेस्ट रखते हैं, जिनकी तैयारी कर रहे हैं, इसे प्लीज़ कमेंट आप करेंगे। धन्यवाद तब तक के लिए।